हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है श्वेता। स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे इस YouTube channel S W T B com classes में। आज की इस वीडियो में हम OBJECTIVES OF MANAGEMENT की बारे में जानेंगे, जिसमें मैंने इससे पहले जो वीडियो अपलोड किया है उसमें मैंने OBJECTIVES OF MANAGEMENT के तीन हेडिंग्स बताए थे, तीन कैटेगरीज बताई थी, जिसमें से एक मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। आज मैं दूसरा डिस्कस करूँगी, यानी कि social objectives के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हुए, बिना टाइम को वेस्ट किए हुए अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। अब आइए स्टार्ट करते हैं। OBJECTIVES OF MANAGEMENT यानी कि प्रबंधन के उद्देश्यों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले जो मैंने वीडियो अपलोड किया है लिसनर्स, उसमें मैंने इसके पहले ऑब्जेक्टिव्स यानी कि मैंने बताया था कि जो OBJECTIVES OF MANAGEMENT होता है, यानी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का जो ऑब्जेक्टिव होता है, उद्देश्य होता है, उसको तीन कैटेगरीज में बांटा गया है, organisational objective, social objectives, personal और इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव्स। तो इसमें हम social objectives के बारे में बात करेंगे। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स के बारे में मैंने इससे पहले जो भी वीडियो अपलोड किए हैं उसमें मैंने डाल दिया है, तो अगर आपको देखना हो तो उस वीडियो पर जाकर आप देख सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स के बारे में जान सकते हैं। अब आइए देखते हैं कि social objectives आखिर क्या होता है। social objectives का अगर हिंदी अर्थ जाने हम, तो social objectives का हिंदी अर्थ होता है दोस्तों सामाजिक उद्देश्य। अब इसका मैनेजमेंट से क्या रिलेट, क्या रिलेशन है, यानी कि कैसे रिलेट करता है, ये सब चीज़ों के बारे में हम आज जानेंगे। social objectives, इसकी मीनिंग समझ लेते हैं। Social objectives refers to the objectives which are desired to be achieved for the benefit of the society. यानी कि social objectives वो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, सामाजिक उद्देश्य वे उद्देश्य होते हैं जो कि सोसाइटी के, समाज के लाभ के लिए, बेनिफिट के लिए हमें अचीव करना होता है। As a part of the society, every organization, whether it is business or non-business, has a social obligation to fulfill. यानी कि हमको समाज के, हम जैसे कि पार्ट हैं, सोसाइटी के पार्ट हैं, पार्ट होने के वजह से जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है, चाहे वो बिजनेस हो या फिर नॉन बिजनेस हो, उनके कुछ सोशल ऑब्लिगेशन होते हैं जिनको उनको फुलफिल करना होता है, पूरा करना होता है। इसका मतलब है यानी कि it means management must consistently create economic values for various constituents of society. यानी कि इसका मतलब है कि प्रबंधन को समाज के विभिन्न घटकों के लिए लगातार आर्थिक मूल्यों का निर्माण करना चाहिए। यानी कि जो मैनेजमेंट है उसको सोसाइटी के लिए, समाज के लिए डिफरेंट डिफरेंट जो कंपोनेंट्स हैं, यानी कि जो घटक हैं उनको, उनके लिए मतलब लगातार आर्थिक मूल्यों का यानी कि इकोनॉमिक वैल्यूज़ का निर्माण करना चाहिए। अब दोस्तों कुछ समझ लेते हैं इसके जो social objectives हैं इसके कुछ और भी चीज़ें इसमें बहुत सारी चीज़ें इंक्लूडेड हैं। Some of the major social objectives include, यानी कि इसमें जो जो चीज़ें इंक्लूडेड है अब उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो पहला है protection of environment by using environmental friendly methods of production, यानी कि इन्वायरमेंट का प्रोटेक्शन किस चीज़ का यूज़ करके, environmental friendly methods of production का यूज़ करके, यानी कि उत्पादन के पर्यावरण के अनुकूल तरीकों का उपयोग करके पर्यावरण की सुरक्षा। नेक्स्ट जो है वो है generation of employment opportunities for weaker section of society, यानी कि जो social objectives है मैनेजमेंट का वो क्या है कि समाज के कमज़ोर वर्ग के लिए रोजगार के अवसर पैदा करना। नेक्स्ट है providing basic amenities like school and creches to employees, यानी कि बेसिक एमिनिटीज़ प्रोवाइड करना, स्कूल्स जैसे कि हो गया, क्रेचेस टू एम्प्लॉयज़ हो गया, यानी कि कर्मचारियों को स्कूल और क्रेच जैसी बुनियादी सुविधाएँ प्रदान करना, यानी कि सोसाइटी को स्कूल भी प्रोवाइड कराना और एम्प्लॉयज़ को क्या प्रोवाइड कराना, क्रेच जैसी जो भी बुनियादी सुविधाएँ हैं वो सब चीज़ें उनको प्रोवाइड कराना। नेक्स्ट है supply of good quality products at fair prices, यानी कि गुड क्वालिटी प्रोडक्ट्स सप्लाई करना फेयर प्राइस पे, यानी कि हो, इसका मतलब होता है कि उचित मूल्य पर, यानी कि फेयर प्राइस पर अच्छी गुणवत्ता वाले उत्पादों के आपूर्ति करता, यानी कि जो जो प्रोडक्ट्स होना चाहिए वो गुड क्वालिटी का होना चाहिए, उसको सप्लाई करना। नेक्स्ट है conducting business in lawful manner, यानी कि वैध तरीके से व्यापार करना। नेक्स्ट है यानी कि लास्ट है इसका point, avoidance of anti social and unfair trade practices, यानी कि असामाजिक और अनुचित व्यापार प्रथाओं से बचाव। I hope दोस्तों जितना भी मैंने चीज़ें इसमें जो भी information related to social objectives दी है वो आपको समझ में आई होगी। फिर भी अगर आपको कोई इशू है, कुछ ना समझ में आया हो तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है या फिर आपके ज्ञान को बढ़ाने में थोड़ी सी मदद करता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी इशू है तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो लिसनर्स, आप मेरे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट में ये भी ज़रूर बताइएगा। आगे का जो नेक्स्ट पार्ट है यानी कि OBJECTIVES OF MANAGEMENT, प्रबंधन के उद्देश्य में जो मैंने तीसरा कैटेगरी बताया था यानी कि पर्सनल और इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव्स को मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे उसके बारे में डिस्कशन करूँगी। सो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.